Hello everyone, welcome back to the channel. Holding company चल रहा है और आज हम लोग दो क्वेश्चन करने वाले हैं। दोनों क्वेश्चन में हम लोग कुछ नया सीखेंगे। एक तो holding company अगर इक्विटी शेयर के साथ साथ अगर subsidiary company के कुछ प्रेफरेंस शेयर को भी अगर होल्ड कर ले यानी एक्वायर कर ले तो इसका ट्रीटमेंट इसका हम लोग कैसे करेंगे वो सीखना है। और दूसरा, दूसरे क्वेश्चन में हम लोग सीखेंगे कि अगर subsidiary company के balance Sheet में एसेट साइड में अगर पहले से अगर कोई Goodwill है तो उस Goodwill का ट्रीटमेंट हम लोग कैसे करेंगे, यानी Goodwill को राइट ऑफ करना होगा माइनॉरिटी इंटरेस्ट में। और चौथे हेड यानी Goodwill और कैपिटल रिजर्व का जो कैलकुलेशन करते हैं वहाँ भी करना पड़ेगा राइट ऑफ, कैसे करेंगे ये सब आज हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न ये रहा, A limited acquired 90% shares of B limited thirty on thirtieth September 2013। A limited ने बी लिमिटेड के 90% शेयर्स को खरीद लिया है, 30 सितंबर को खरीद लिया है और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है 1,20,000। उस दिन कोई balance Sheet वगैरह नहीं बनाया गया था। और ये रहा आपका बी लिमिटेड का balance Sheet. बी लिमिटेड के balance Sheet में 4000 शेयर है 10 रुपये वाला, यानी 40,000 रुपये का शेयर कैपिटल है। ध्यान दीजिए ये बी लिमिटेड का ही balance Sheet है, लेकिन ये आपका at the end of the previous year, at the end of the current year, यानी पिछले साल का balance Sheet है और इस साल का balance Sheet है, इसलिए balance Sheet का दो कॉलम आपको दिख रहा होगा। इससे हम लोग को ये देखना होगा कि पिछले साल के लास्ट में, यानी कह सकते हैं हम लोग कि इस साल के बिगिनिंग में, at the beginning of this year ये वाला balance Sheet हम लोग का शो कर रहा है, और दूसरा करंट ईयर का, यानी at the end of this year ये आपको शो कर रहा है। तो इसको हम लोग ओपनिंग और बाद वाले को हम लोग क्लोजिंग बैलेंस समझ सकते हैं, वही समझना भी है। आइए, तो शेयर चालीस हज़ार रुपये का, चालीस हज़ार रुपये का है। जनरल रिजर्व जो है ये स्टार्टिंग में देखिए अस्सी हज़ार का है और क्लोजिंग जो जनरल रिजर्व है 88,000 का है। इसका मतलब ये है कि 88,000 में जो है 80,000 ये ओपनिंग जनरल रिजर्व जो है इसमें घुसा हुआ है। इस साल जो जनरल रिजर्व क्रिएट हुआ है वो मात्र आठ हज़ार रुपये क्रिएट हुआ है, 80 पहले वाला है और आठ हज़ार एट थाउजेंड अभी का है। दूसरा स्टेटमेंट ऑफ पीएल, सरप्लस है, प्रॉफिट है। प्रॉफिट जो है स्टार्टिंग में 20,000 का है और एंड में दिख रहा है 34,800 का, यानी 34,800 में से 20 माइनस कर देंगे तो 14,800 वो इस during this accounting year, this account financial year 12 महीने में कमाया गया है 14,800। Proposed dividend स्टार्टिंग में कुछ भी नहीं है और क्लोजिंग में 9,200 रुपये का है, यानी ये जो proposed dividend है ये पूरे इसी 12 महीने में कमाया गया है। हम लोग को ऐसा ट्रीटमेंट करना होगा। आगे देखिए, अच्छा तो थर्टीएथ सितंबर को अगर किया गया है तो थर्टीएथ सितंबर के बाद फिर क्या आता है जी, यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 6 महीना इधर और अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर 6 महीना इधर, यानी 6 महीना जो है हम लोग को प्री एक्विजिशन में लेना है और बाकी बाद का जो 6 महीना है वो पोस्ट एक्विजिशन में हम लोग को लेना है। आगे आइए, <clears throat> अब देखिए इसमें दिख रहा है, इस क्वेश्चन में Goodwill है, देखिए ध्यान से देखिए, subsidiary company के balance Sheet में ये 20,000 का Goodwill दिख रहा है जो हम लोग को राइट ऑफ करना पड़ेगा। आगे ये आपका subsidiary company का balance Sheet है। चलो जी सारा डिटेल हो गया। अब हम लोग ये चार जो कैलकुलेशन करते हैं उस चारों हेडिंग का कैलकुलेशन करेंगे। सबसे पहले तो <clears throat> date of acquisition, date of acquisition होगा thirtieth September 2013। Date of balance Sheet होगा आपका thirty first March 2014। Cost of acquisition 1,20,000 और एक्विजिशन रेशियो, एक्विजिशन रेशियो होगा आपका nine is to ninety percent share ले लिया है तो nine is to one, ninety is to ten यानी नाइन इज टू वन। पहला कैलकुलेशन हम लोग करते हैं कैपिटल प्रॉफिट यानी pre acquisition profit. Capital profit का कैलकुलेशन करने के लिए आइए, कैपिटल प्रॉफिट का कैलकुलेशन करने के लिए हम लोग को सबसे पहले तो जनरल रिजर्व लेना पड़ेगा। तो जनरल रिजर्व जो है 80,000 तो पहले का ही है, साल के पहले दिन है, तो पूरा 80 जो है प्री एक्विजिशन में आ जाएगा। और जो 88 में 80 निकाल देंगे तो जो 8,000 बचेगा वो हमारा ये 12 महीने का पूरा है, 6 महीने का इधर 6 महीने का उधर हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। वैसे ही हम लोग फिर स्टेटमेंट ऑफ पीएल को भी करेंगे। आइए देखते हैं कैसे करना है। तो जनरल रिजर्व कैसे होगा, देखिए 80,000 पूरा का पूरा प्री एक्विजिशन में हो जाएगा और 88,000 में से हम लोग 80 माइनस कर देंगे, जो बचेगा 8,000 उसका सिक्स बाई ट्वेल्व बोले तो ये आपका 80 प्लस 80 में से 88 में से 88 में से 80 चला गया तो बचा आपका 8,000 और उसका सिक्स बाई ट्वेल्व करेंगे तो 4,000, यानी जनरल रिजर्व आपका जो है ये हो गया 84,000। ठीक है, ये सारा कैलकुलेशन करने के बाद पता चला कि जनरल रिजर्व जो है हमारा आ रहा है 84,000। ठीक है, आगे आइए, फिर है statement of PL. Statement of PL इसमें भी फिर वही 20,000 पहले का है और 34,800, शायद इतना ही है, 34,800। तो 34,800 जो है ये आपका पूरे साल भर का है, 20 पहले से था, जो अब माइनस करके आएगा उसको सिक्स बाई ट्वेल्व हम लोग करेंगे, यानी 20,000 प्लस 14,800 का आधा 7,400, बोले तो ये 27,400 आपका हो जाएगा स्टेटमेंट ऑफ पीएल। इसके बाद तीसरा आइटम है proposed dividend. Propose dividend 9,200 का है, जो कि पूरा का पूरा इस साल का है, इसको सिक्स बाई ट्वेल्व कर लेंगे तो 4,600 टोटल लगा लेंगे तो वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड, एक लाख सोलह हजार आपका कैपिटल प्रॉफिट का टोटल। इसमें इस प्री एक्विजिशन या कैपिटल प्रॉफिट में हिस्सा अब हम लोग का दोनों का करना पड़ेगा। क्या नाम है जी इन लोगों का? ए लिमिटेड और बी लिमिटेड। ए लिमिटेड आपका holding company है। चलिए तो शेयर ऑफ ए लिमिटेड यानी holding company, share of B limited यानी subsidiary company, 1,16,000 में नाइन बाई टेन और 1,16,000 में वन बाई टेन, ये हो जाएगा 1,04,400 और ये हो जाएगा 11,600। ठीक है, सही है जी। इसके बाद अब हम लोग कैलकुलेशन करेंगे रेवेन्यू प्रॉफिट, जिसको हम लोग बोलते हैं पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट। आइए पोस्ट, चलो उधर हम लोगों ने कैपिटल लिखा है तो इधर रेवेन्यू प्रॉफिट लिख लेते हैं। चलो आपको पता है रेवेन्यू प्रॉफिट, रेवेन्यू प्रॉफिट के लिए हम लोग एक छोटा सा कॉलम बना लेंगे, टे-, टेबल बना लेंगे, है ना। चलो एक तो बना लेंगे हम लोग टोटल अमाउंट के लिए, फिर एक ए लिमिटेड के लिए और एक बी लिमिटेड के लिए। चलो जी आइए, तो सबसे पहले तो जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व कितना आएगा जी? 34,800 माइनस 20,000 का इस टोटल अब जो आएगा इसमें जनरल रिजर्व में 34,800 का है, माइनस ट्वेंटी थाउजेंड जो बचेगा, जनरल रिजर्व जो बचेगा उसका हम लोग कर देंगे सिक्स बाई ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा आपका, अ, 34,800, आधा कर देंगे तो 7,400। इसके बाद है आपका पीएल। पीएल में अरे यार ये तो गड़बड़ हो गया, जनरल रिजर्व आपका 88,000 का है, सॉरी सॉरी, जनरल रिजर्व तो आपका 88,000 का है, तो जनरल रिजर्व 88,000 माइनस 80,000, माइनस करने के बाद जो बचेगा उसको सिक्स बाई ट्वेल्व कर देंगे, 8,000 का आधा हो जाएगा 4,000। चलो पीएल में है आपका 34,800, माइनस करेंगे 20,000, जो बचेगा उसका सिक्स बाई ट्वेल्व, तो 14,800 का आधा हो जाएगा 7,400। फिर proposed dividend 9,200 का है, ये पूरा साल भर के लिए है और इसका हम लोग आधा कर देंगे सिक्स बाई ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा 4,600। चलो जी, अब ये हम लोगों को दोनों में, आ, ये हम लोग को दोनों में डिस्ट्रीब्यूट कर देना होगा। यहाँ हो जाएगा आपका nine by ten, one by ten, तो वन बाई टेन ये हो जाएगा 3600, ये हो जाएगा 400, ये हो जाएगा 740, ये हो जाएगा 460, आ, चार सात ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह और एक सोलह हज़ार। चलो जी, चलो तो नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट इसका कितना हो जाएगा 740 वाले का six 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 zero, six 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 zero, और ये हो जाएगा आपका four one four zero, four one four zero, और टोटल अगर हम लोग करें तो ये हो जाएगा 16,000, 14,400 और ये हो जाएगा 1,600। चलो जी, ये रेवेन्यू प्रॉफिट कैलकुलेट हो गया आपका। इसके बाद अब हम लोग करते हैं माइनॉरिटीज इंटरेस्ट। माइनॉरिटीज इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करेंगे नंबर 3 में।
माइनॉरिटीज इंटरेस्ट। देखो जी, इसके लिए share capital of subsidiary company यानी बी लिमिटेड, देखिए टोटल शेयर बी लिमिटेड का है चालीस हज़ार रुपये का, नाइन्टी परसेंट शेयर खरीद लिया, अक्वायर कर लिया है इसने, तो बचा कितना, तो टेन परसेंट। तो शेयर कैपिटल जो टेन परसेंट बचेगा वही इसका होगा चार हज़ार रुपये का शेयर कैपिटल। इसके बाद इसमें ऐड करना है शेयर्स इन कैपिटल प्रॉफिट, ऐड करना है शेयर इन कैपिटल प्रॉफिट जो कि मिला होगा ग्यारह हज़ार छः सौ। फिर ऐड करना होगा शेयर इन रेवेन्यू प्रॉफिट। अभी हम लोगों ने देखा था टोटल है सोलह सौ, एक हज़ार छः सौ, एक हज़ार छः सौ। तो ये टोटल करेंगे, ये हो जाएगा आपका सत्रह हज़ार दो सौ। और इसमें से अब हम लोग को राइट ऑफ करना है, याद कीजिए राइट ऑफ करना है Goodwill. Subsidiary company का बैलेंस में जो ट्वेंटी थाउजेंड का जो Goodwill है, जिस कंपनी का फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा शेयर बिक गया हो, नाइन्टी परसेंट शेयर बिक गया हो, उस कंपनी का भी क्या मार्केट में कोई Goodwill हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं। तो Goodwill को ख़त्म कर देना होगा, राइट ऑफ कर देना होगा। तो लेस Goodwill, लेकिन इस ट्वेंटी थाउजेंड का जो Goodwill है इसमें तो इसका हिस्सा भाई वन बाई टेन बोले तो टेन परसेंट ही होगा, क्योंकि टेन परसेंट ही इसका शेयर बचा है, तो दो हज़ार, पंद्रह हज़ार दो सौ आपका हो गया माइनॉरिटीज इंटरेस्ट। और डी Goodwill या कैपिटल रिजर्व। आइए सबसे पहले हम लोग लेते हैं कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना है, एक लाख बीस हजार में खरीद लिया गया है नाइन्टी परसेंट शेयर को, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो गया आपका एक लाख बीस हजार।
<clears throat> कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 1,20,000, लेस करते हैं इसमें से हम लोग नॉमिनल वैल्यू ऑफ शेयर्स। 40,000 रुपये का शेयर है, 90% 36,000, माइनस करेंगे तो 84,000 आएगा। 84,000 इसमें सब हम लोग लेस करते हैं capital profit, less capital profit. Capital profit में कैपिटल प्रॉफिट आया था आपका 1,16,000, लेकिन इसमें holding company का शेयर था एक लाख चार हज़ार चार सौ, एक लाख चार हज़ार चार सौ, और माइनस कर देंगे हम लोग तो 20,400। लेकिन याद कीजिए Goodwill हम लोग को यहाँ भी राइट ऑफ करना पड़ेगा, तो फिर Goodwill रिटर्न ऑफ 20,000 का Goodwill है, नाइन बाई टेन करेंगे तो फिर 18,000। देखिए अब ध्यान से, पहले जो हमारा अमाउंट आ रहा था वो माइनस में आ रहा था, है ना, माइनस में आ रहा था, यानी कैपिटल रिजर्व। ये Goodwill अगर नहीं रहता तो अभी तक अगर आप देखिए तो फिर कैपिटल रिजर्व तो 20,400 है, वो कैपिटल रिजर्व है, माइनस में नेगेटिव वैल्यू है, और 18,000 जो है ये Goodwill है, ये पॉजिटिव वैल्यू है। या ये समझिए कि Goodwill जो है वो एसेट्स है तो डेबिट आइटम, और कैपिटल रिजर्व जो है वो क्रेडिट आइटम। तो खैर दोनों का डिफरेंस कितना है 2400, और, अ, ये इसमें अमाउंट कौन सा बड़ा है, हायर वैल्यू किसका है, हायर वैल्यू तो भाई नेगेटिव वाला का है, यानी कैपिटल रिजर्व का है। तो 2400 जो है ये भी तो नेगेटिव वैल्यू वाला आएगा, इसीलिए इस 2400 को हम लोग बोलेंगे कैपिटल रिजर्व। ये 2400 आपका आ जाएगा, ठीक है। चलो तो अब हम लोग बना लेंगे सबसे पहले balance Sheet. आइए balance Sheet बनाने के लिए holding company का हम लोग सारा एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को लेते हैं और साथ में ऐड करते चले जाते हैं जो एसेट्स और लाइबिलिटीज़ हम लोगों को subsidiary company से मिला है। आइए सबसे पहले शेयर होल्डर्स फंड 4 लाख रुपए का है, कैपिटल रिजर्व है, जनरल रिजर्व है, स्टेटमेंट पीएल, स्टेटमेंट ऑफ पीएल है, नेट एसेट्स है और बस खत्म। चलो सब कुछ हम लोग कर लेंगे। तो <clears throat> balance Sheet देखो जी, शेयर कैपिटल इसके अंडर में तो सबसे पहले आएगा शेयर होल्डर्स फंड, शेयर होल्डर्स फंड के अंदर में आना चाहिए शेयर कैपिटल। इसमें सिर्फ holding company का शेयर आता है जो कि 4 लाख रुपए का है। चलो जी, इसके बाद हम लोग लेते हैं reserve and surplus. Reserve and surplus के लिए हम लोग को एक छोटा सा कैलकुलेशन यहाँ नोट्स टू अकाउंट में डिटेलिंग कर लेना होगा, जिसमें कि रिजर्व एंड सरप्लस के लिए सबसे पहले तो कैपिटल रिजर्व याद कीजिए। कैपिटल रिजर्व जो है 4000 रुपये का कैपिटल रिजर्व जो है ये holding company का है। 2400 जो है ये जो ट्रांजैक्शन हुआ अक्वायर हम लोगों ने किया है शेयर्स, तो चौथे नंबर में हम लोग को जो कैपिटल ये कैलकुलेशन किया है तो हम लोग को कैपिटल रिजर्व मिला है, गुडविल नहीं मिला है 2400 का। तो holding company का अपना कैपिटल रिजर्व है 4000 का और 2400 मिला है, 6400 का कैपिटल रिजर्व हो गया। जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व 2 लाख रुपए का है holding company का अपना। और याद कीजिए हम लोग रेवेन्यू प्रॉफिट, हम लोगों ने जो रेवेन्यू प्रॉफिट कैलकुलेट किया है, बोले तो post acquisition profit, इस post acquisition profit, इस post acquisition profit में holding company को जो मिलता है उसके हिस्से में इसको हम लोग balance Sheet में ऐड करते हैं। यानी जनरल रिजर्व 3600 मिला है जो ऐड किया जाएगा balance Sheet में, पीएल 6660 मिला है balance Sheet में ऐड करेंगे, proposed dividend 4140 मिला है इसके हिस्से में, इसको भी हम लोग नए balance Sheet में ऐड करेंगे, है ना। आइए तो तीनों को हम लोग को ऐड करना है इनके balance Sheet में। चलो जी, तो जनरल रिजर्व मिला है 3600 रुपये का, ऐड कर दोगे 2,03,600। इसके बाद है पीएल, पीएल अपना इनका है 80,000 का, 80,000 का अपना है और मिला है 6660, तो ये हो गया 86,660, 86,660 रुपया। और फिर proposed dividend, proposed dividend भी आता है जो कि सिर्फ इसका अपना कुछ भी नहीं था, नील था, लेकिन मिला है उससे कितना होल्डिंग, अ, सब्सिडरी से 4,600 रुपये का। टोटल कर देंगे इसका तो 3,36,800, 3,36,800 रुपये का ये हो गया आपका, अ, रिजर्व एंड सरप्लस। चलो जी, रिजर्व एंड सरप्लस के बाद अब आना चाहिए आपका माइनॉरिटीज इंटरेस्ट।
माइनॉरिटी इंटरेस्ट है, माइनॉरिटी इंटरेस्ट है आपका पंद्रह हज़ार दो सौ। आसेट साइड में इतना ही है, टोटल कर लेंगे तो सेवन फिफ्टी टू, सात लाख बावन हज़ार। आसेट साइड में आइए, आसेट साइड में बिल्कुल सिंपल है, सिर्फ नेट आसेट्स ही है। तो इसका है छः लाख और वन फिफ्टी टू, तो सेवन लाख फिफ्टी टू थाउजेंड। चलो जी आइए फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये तो बड़ा नीचे आ गया है जी, चलो इसको अपन उधर ले जाते हैं। चलो जी, चलो फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ जी सारा कुछ आ गया। चलो फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आइए एक और क्वेश्चन करते हैं। देखिए, following is the balance sheet of A and B limited. ये ए लिमिटेड और बी लिमिटेड का balance Sheet है। प्रेफरेंस शेयर दस दस रुपये वाला है, बी लिमिटेड में चार हज़ार का है, यहाँ दस हज़ार है। इक्विटी शेयर दस दस रुपये वाला है तो ट्वेंटी और थर्टी थाउजेंड का है। ये है ट्रेड पेबल्स और कुछ एसेट्स हैं, और फिर यहाँ इन्वेस्टमेंट कहता है। तो इन्वेस्टमेंट इन बी लिमिटेड, इसका मतलब ए लिमिटेड ने इन्वेस्टमेंट किया है। कितना इन्वेस्टमेंट किया है? तो दो हज़ार दो सौ पचास इक्विटी शेयर इसने खरीद लिया है और दो सौ पचास प्रेफरेंस शेयर खरीद लिया है। इक्विटी शेयर थर्टी थाउजेंड में खरीदा है और प्रेफरेंस शेयर को चार हज़ार में खरीदा है, तो हमारा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो जाएगा तीस और चार चौंतीस हज़ार, थर्टी फोर थाउजेंड हमारा हो जाएगा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। आगे आइए, फर्स्ट अप्रैल 2013 को द डेट ऑफ परचेज, यानी फर्स्ट अप्रैल 2013, यानी at the beginning of accounting year, accounting year के पहले दिन ही जो है ये ए लिमिटेड ने जो है बी लिमिटेड के इतने शेयर्स को खरीद लिया है, और उस दिन there was a debit balance of rupees one thousand in statement of PL of B limited. कहता है कि एक्विजिशन के दिन बी लिमिटेड के balance Sheet में एक हज़ार रुपये का डेबिट बैलेंस है, डेबिट बैलेंस यानी लॉस है एक हज़ार रुपये का, और reserve of B limited were nil, और रिजर्व जो है वो नील वैल्यू है, उसमें कोई पैसा नहीं है। consolidated balance Sheet हम लोग को बनाना है। आइए फटाफट से हम लोग अब सारा कैलकुलेशन कर लेते हैं। चलो पहले तो जो कुछ डिटेल लिखते हैं हम लोग, तो डेट ऑफ एक्विजिशन यह है first April 2013, date of balance sheet, date of balance sheet जो कि है thirty first March 2014, cost of acquisition है तीस और चार चौंतीस हज़ार, तीस हज़ार इक्विटी शेयर को पे किया गया है, चार हज़ार प्रेफरेंस शेयर के लिए। ये हो गया। अब होता है एक्विजिशन रेशियो। एक्विजिशन रेशियो तो हम लोग सिर्फ इक्विटी शेयर से ही निकालेंगे। तो टोटल इक्विटी शेयर था तीन हज़ार रुपये का, तीन हज़ार इक्विटी शेयर था, दो हज़ार दो सौ पचास इक्विटी शेयर बाय कर लिया गया है, एक्वायर कर लिया गया है, तो सात सौ पचास इक्विटी शेयर वहाँ बचा रह जाएगा। तो ये होना चाहिए थ्री इज टू वन। सारा डिस्ट्रीब्यूशन हम लोग करेंगे three by four, one by four. पहला कैलकुलेशन हम लोग करते हैं preacquisition profit यानी कैपिटल प्रॉफिट, पहला प्रॉफिट का कैलकुलेशन करेंगे। क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन कहता है कि जिस दिन, जिस दिन एक्विजिशन हुआ है उस दिन पीएल में डेबिट बैलेंस है एक हज़ार का, यानी लॉस है एक हज़ार का। तो पीएल में कितना है जी, एक हज़ार रुपये का लॉस है, डेबिट बैलेंस है बोले तो लॉस है, ठीक है। अच्छा, और रिजर्व में क्या है, नील। तो अब देखिए ये जो एक हज़ार है ये तो लॉस है, तो टोटल जो एक हज़ार है लॉस है, तो ये क्या हो गया, कैपिटल लॉस, या ये कहें इसको हम लोग preacquisition loss. तो ऐसे केसेस में हम लोगों को जो ये हेडिंग है, हेडिंग चेंज कर देना होता है। ये preacquisition profit नहीं हुआ, ये preacquisition loss हो गया, ठीक है। ये तो आपको बाद में पता चलेगा। चलो जी, अब इसको हम लोग दोनों में शेयर में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, three by four, one by four, share of, नाम क्या है जिन लोगों का, A limited and B limited. चलो, share of A limited, share of B limited, एक हज़ार का three by four, one by four, दो सौ पचास, सात सौ पचास।
चलो जी, इसके बाद अब है रेवेन्यू प्रॉफिट, जिसको हम लोग कहते हैं post acquisition profit. इसके लिए सबसे पहले हम लोग पीएल यानी प्रॉफिट ले लेंगे। पीएल में कितना बैलेंस है, अब ध्यान दीजिए, <clears throat> इसको समझिए ऐसे। स्टार्टिंग यानी इस दिन जो एक्विजिशन हुआ है इस दिन क्या है, बोलता है कि लॉस है पीएल में कितना, एक हज़ार है, ठीक ठीक है, चलो। और at the end of the accounting year, at the end of the accounting year हम लोग को स्टेटमेंट ऑफ पीएल में प्रॉफिट दिख रहा है पाँच हज़ार का, है ना, ये अमाउंट पाँच हज़ार का हम लोग को फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट दिख रहा है। इसको ऐसे समझिए आप, इसको ऐसे समझिए कि स्टार्टिंग में आपको एक हज़ार रुपये का लॉस है और at the end of the accounting year यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट दिख रहा है, पाँच हज़ार का प्रॉफिट दिख रहा है। तो पहले तो लॉस था, तो स्टार्टिंग से जो प्रॉफिट होते, मतलब जो प्रॉफिट कैलकुलेट होते गया होगा, या प्रॉफिट जो कमाते गए हैं हम लोग, जो अर्न हम लोगों ने किया है, पहले तो एक हज़ार का लॉस सेट ऑफ हुआ होगा, उसके बाद एक रुपया प्रॉफिट, दो रुपया प्रॉफिट करते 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 पाँच हज़ार का प्रॉफिट दिख रहा है। इसका मतलब यहाँ पर प्रॉफिट कितना है, एक हज़ार रुपये का प्लस जो पहले जो लॉस को रेक्टिफाई किया गया था, कंपनसेट किया गया होगा, फिर पाँच हज़ार का प्रॉफिट है, तो ये हो गया एक और पाँच छः हज़ार। लेकिन एक और ख़ास बात है, देखिए कहते हैं कि जनरल रिजर्व जो है, ये नीचे यहाँ कह रहा है कि there were no general reserve on at this date, इस दिन जनरल रिजर्व में कोई भी अमाउंट नहीं था। इसका मतलब ये है कि प्रॉफिट से ही एक हज़ार निकाल करके ये जनरल रिजर्व में इस साल के लिए एंड में ट्रांसफ़र किया गया था। ऐसे क्वेश्चन में, ऐसे केसेस में हम लोग जनरल रिजर्व को जनरल रिजर्व से वापस निकाल करके हम लोग इसको पीएल में ऐड कर देते हैं, यानी जनरल रिजर्व जो है यहाँ का जो एक हज़ार होगा इसको हम लोग वापस ला के ऐड कर देंगे, यानी पीएल में जो है सात हज़ार रुपया आपका टोटल अमाउंट दिख रहा है पीएल में सात हज़ार रुपया, और जनरल रिजर्व में क्या है, नील, फिर तो रिजर्व नील ही हो जाएगा। चलो, तो पीएल का वैल्यू है आपको सात हज़ार, जो कि अब, अब प्रॉफिट बैलेंस होगा, यानी बोले तो प्रॉफिट क्रेडिट बैलेंस होगा, और रिजर्व में होगा नील। सात हज़ार का टोटल अमाउंट ये हम लोग का दोनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो ए शेयर बी शेयर सात हज़ार में three by four one by four ये होना चाहिए पाँच हज़ार दो सौ पचास, सत्रह सौ पचास होना चाहिए। इसके बाद अब हम लोग कैलकुलेशन करेंगे माइनॉरिटीज इंटरेस्ट का, बी सी।
उधर कर लेते हैं, चलो जी बहुत लंबा हो जाएगा इधर। माइनॉरिटीज इंटरेस्ट, माइनॉरिटीज इंटरेस्ट के लिए सबसे पहले हम लोग लेंगे share capital of B limited. देखिए share, share capital of B limited, तो ए लिमिटेड ने जो है 3000 शेयर्स में से 2250 ले लिया था, 750 शेयर छोड़ दिया था इक्विटी शेयर। तो इक्विटी शेयर कितना हो जाएगा जी, 750 इंटू दस, तो ये हो जाएगा आपका 7500। और प्रीफरेंस शेयर्स ये, ये हो जाएगा 7500। और प्रेफरेंस शेयर जो है, देखिए प्रेफरेंस शेयर टोटल कंपनी में टोटल प्रेफरेंस शेयर जो है ये 4000 रुपये का प्रेफरेंस शेयर है, दस दस का यानी 400 प्रेफरेंस शेयर है। तो 250 प्रेफरेंस शेयर को अक्वायर कर लिया गया है, यानी 150 प्रेफरेंस शेयर बचा हुआ होगा 10 रुपये वाला, है ना। आइए 150 प्रेफरेंस शेयर 10 रुपये वाला, तो ये हो जाएगा 1500 रुपया। तो 7 और एक आठ, 9000 ये हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं, अ, ऐड करते हैं share in pre acquisition profit, लेकिन इस क्वेश्चन में तो लॉस है तो लेस कर देंगे, less in share in preacquisition loss. Pre acquisition में लॉस कितना मिला है जी? प्री एक्विजिशन में लॉस मिला है आपको ढाई सौ रुपये का। चलो तो ढाई सौ रुपये का लेस कर देंगे तो ये हो जाएगा 8750। अब ऐड करेंगे share in post acquisition profit. Post acquisition profit में मिला है 1750, ऐड करेंगे तो 0 0 7 7 14 और एक 15 के 5, 8 और एक 9 और एक 10, 10,500 ये हो गया आपका माइनॉरिटीज इंटरेस्ट। इसके बाद पॉइंट डी कैलकुलेट करेंगे हम लोग गुडविल या कैपिटल रिजर्व। इसके लिए सबसे पहले हम लोग लेंगे कॉस्ट ऑफ acquisition, cost of acquisition, cost of acquisition हमारा है चौंतीस हज़ार, जो कि इक्विटी शेयर के लिए पे किया गया था thirty thousand, four thousand preference share के लिए, less nominal value of shares. देखिए इक्विटी शेयर का नॉमिनल वैल्यू कितना है, बाईस सौ पचास शेयर का दस रुपये के हिसाब से बाईस हज़ार पाँच सौ। फिर प्रेफरेंस शेयर का ढाई सौ प्रेफरेंस शेयर लिया था दस दस रुपये वाला, ये हो जाएगा पच्चीस सौ रुपया। बाईस तेईस चौबीस और एक पच्चीस, तो पच्चीस हज़ार रुपये का इसका नॉमिनल वैल्यू हो गया। लेस करेंगे तो नाइन थाउजेंड। इसके बाद हम लोग कैपिटल प्रॉफिट को लेस करते हैं, लेकिन अगर कैपिटल लॉस अगर आ जाता है तो इसको हम लोग ऐड कर देंगे, तो फिर ऐड कर देंगे कैपिटल लॉस जो holding company के हिस्से में मिला है। कैपिटल लॉस सात सौ पचास रुपये कैपिटल लॉस है शायद, हाँ जी सात सौ पचास, तो ये हो जाएगा नाइन सेवन फाइव ज़ीरो। और इसके बाद हाँ जी, तो ये जो नौ हज़ार सात सौ पचास जो है ये हमारा पॉजिटिव वैल्यू आया है, इसी को हम लोग बोलेंगे Goodwill. चलो जी, इसके बाद अब हम लोग को बनाना है balance Sheet. मेन काम है हम लोग को balance Sheet बनाना। चलो तो फटाफट से हम लोग balance Sheet बना लेंगे। एसेट्स और लाइबिलिटीज हम लोग दोनों कंपनीज का लेंगे balance Sheet के लिए। देखो जी, holding company का balance Sheet आप देखिए, holding company का balance Sheet देखिए, इसमें प्रेफरेंस शेयर है दस हज़ार का, इक्विटी शेयर है बीस हज़ार का, ये लेंगे। स्टेटमेंट ऑफ पीएल और रिजर्व हम लोग ले लेंगे holding company का, और जो हम लोग को मिलता है, जो हम लोग को रेवेन्यू यानी preacquisition profit में जो हम लोग को, अ, जो हिस्सा मिलता है स्टेटमेंट ऑफ पीएल और रिजर्व का, उसको हम लोग इसमें ऐड करके लिखते हैं balance Sheet में, तो करेंगे। और फिर आपका ट्रेड पेबल्स है और फिर एसेट्स है एक ही, तो हम लोग ले लेंगे। चलो फटाफट से बना लेंगे, छोटा सा ही balance Sheet बनेगा। आइए चलो जी, हम्म, तो सबसे पहले आपका शेयर होल्डर्स फंड, पहले तो इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, इक्विटी एंड लायबिलिटीज में सबसे पहले शेयर होल्डर्स फंड, जिसके अंदर होगा शेयर कैपिटल। तो ten thousand plus twenty thousand, share capital में कितना होगा जी? Ten thousand plus twenty thousand, thirty thousand का होगा शेयर कैपिटल। फिर आता है रिजर्व्स एंड सरप्लस, दो नंबर में reserve and surplus. Reserve and surplus में क्या क्या आने वाला है जी? तो इसके अंदर हम लोग लेते हैं रिजर्व। रिजर्व holding company का चार हज़ार है और इसका सब्सिडरी से कितना मिला है? नील, कुछ नहीं मिला है। पीएल में देखिए, पीएल में holding company का अपना है पाँच हज़ार, सब्सिडरी से मिला है पाँच हज़ार दो सौ पचास, तो दस हज़ार दो सौ पचास और चार, चौदह हज़ार दो सौ पचास। तो रिजर्व एंड सरप्लस में आना चाहिए चौदह हज़ार दो सौ पचास। आप इसको बड़ा आराम से बिल्कुल एक एक करके दोनों का सेपरेट अकाउंट अमाउंट आप लोग करके ही ऐड करें ताकि आपको समझ में आए, एग्जामिनर को समझ में आए आपने ये अमाउंट कहाँ से लाया है। रिजर्व एंड सरप्लस हो गया। इसके बाद माइनॉरिटीज इंटरेस्ट, फिर माइनॉरिटी इंटरेस्ट दस हज़ार पाँच सौ। इसके बाद करंट लाइबिलिटीज़ और इसके अंदर ट्रेड पेबल्स चार हज़ार और दो हज़ार, छः हज़ार। टोटल करेंगे तो sixty thousand seven fifty, sixty seven fifty. चलो जी, आसेट साइड आते हैं। आसेट्स, आसेट साइड में सबसे पहले तो हम लोग लिख लेंगे इनटैंजिबल एसेट्स, Intangible assets के नाम पर एक ही है Goodwill, जो अभी हम लोग को मिला है एक्विजिशन के बाद, जो कैलकुलेट हम लोगों ने किया है 9,750। चौथे हेडिंग में जो कैपिटल गुड और Goodwill रिजर्व, जो कैपिटल रिजर्व या Goodwill जो कैलकुलेट करते हैं तो Goodwill आया है इस क्वेश्चन में 9,750। और अदर एसेट्स, अदर एसेट्स में तो कुछ है ही नहीं नया, ये 9,000 प्लस 42,000 holding का subsidiary का 51,000, टोटल 60,750। और इसी के साथ टोटल हो गया आपका balance Sheet का। आइए फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलो जी, आ रहा है एक बार में, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, चलो आ रहा है। चलो तो फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो जी। चलो तो आज हम लोगों ने ये सीख लिया कि holding company अगर subsidiary company के इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर को अगर अक्वायर कर ले, दोनों के लिए अलग-अलग अगर पेमेंट करे, अलग-अलग अमाउंट दोनों को ऐड कर लेते हैं, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैलकुलेट हो जाता है। और अगर हम लोगों ने अकाउंटिंग ईयर में अगर पीएल से निकाले कुछ रिजर्व में अगर हम लोगों ने ट्रांसफ़र किया है तो उस रिजर्व के अमाउंट को वापस के हम लोग पीएल में ले आते हैं, टोटल कर लेते हैं। ये हम लोगों ने सीखा। अगर प्री एक्विजिशन में लॉस हुआ था तो उस लॉस को हम लोग यहाँ ला करके फिर ऐड करते हैं, क्योंकि इतना ही पैसा पहले कमाया गया होगा तो प्रॉफिट उस अमाउंट से बढ़ जाता है। साथ ही साथ हम लोगों ने देखा आज के पहले प्रश्न में कि अगर क्वेश्चन में subsidiary company का एसेट साइड में अगर Goodwill है तो उस Goodwill को माइनॉरिटी इंटरेस्ट से माइनॉरिटी और आपका ये, अ, जो फाइनल है आपका, अ, Goodwill या कैपिटल रिजर्व का जो कैलकुलेशन करते हैं उसमें उस पुराने Goodwill को यानी subsidiary company के Goodwill को राइट ऑफ करना पड़ता है रेशियो में। अगर नाइन बाई टेन है तो यहाँ और वन बाई टेन है तो वहाँ, हम लोग इतना करते हैं। माइनॉरिटी इंटरेस्ट में वन बाई टेन था और, अ, लास्ट Goodwill कैपिटल, अ, Goodwill का कैलकुलेशन में वो नाइन बाई टेन हम लोगों ने किया था सेट ऑफ। तो चलिए आज हम लोगों ने ये नया सीखा। आज के लिए इतना ही। वीडियो को आप लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें और नए किस टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हैं या किस सब्जेक्ट पर आप कमेंट सेक्शन में बताएँ। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी वालों का तो एग्ज़ाम हो गया है, लेकिन जो आप दूसरे यूनिवर्सिटीज़ के जो बच्चे हैं आप बताएँ, आपको किसी दूसरे में, दूसरे चैप्टर का किसका आपको वीडियो चाहिए, आप कमेंट सेक्शन में बताएँ। उस चैप्टर पर, उस टॉपिक पर, उस सब्जेक्ट का मैं वीडियो बना दूंगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही। टेक केयर, बाय।